मद्यप्रदेश में हाल ही में दो दिनों तक मुसलाधार बारिस हुई जिससे कई गाउं टापू में बदल गये आने जाने के सभी रास्ते बंद हो गए थे ऐसे में गर्भवती महिलाओं को सच्छे जादा मुस्किलों का सामना करना पड़ा भोपाल के बेरसिया ब्लॉक के मैनापुरा गाउं से भी ऐसा ही एक मामला सामने आया है जहां प्रसव पीड़ा से तड़परही गर्भवती को भारी बारिस के बीच अस्पताल पहुचाना परिवार के लिए चुनोती बन गया था नाला उफान पर था और जाने का कोई रास् महिला के ससूर राथे से हम गुर्जर ने बताया बहु भूरी देवी को सोम बार सुबह चार बज अचानक प्रसव पीड़ा सुरू ही मुसलाधार बारिस हो रही थी नदी नाले उफान पर थे हमारा गाउं मैनापुरा जलासे के बैक वाटर एरिया में आता है जलासे के प रास्ता बनाएंगे सबसे पहले मैंने अपनी बाउंडी वाल के गेट को तोड़ा गेट लेकर नाले के किनारे पहुँचे गाउवाले भी अपने घरों से ट्यूब बिल के पाइप और रोड ले करा गया सभी ने मिलकर 20-25 मिनट में पाइपों के उपर गेट डाल कर पहुचा ना चुनौती थी बहु को खाट पर लिटाया बारिज से बचाने के लिए खाट को तिरपाल से ढख दिया करीब 1.5 किलोमेटर कच्चे रास्ते से होते हुए खेट तक पहुचे यहां भांजा जगदीश ट्रेक्टर ट्रॉली लेकर खड़ा था जिसकी मदस से ब काफी परिसानी का सामना करना पड़ा लेकिन पोते का चेहरा देखते ही सब भोल गया गाओं के लोगों ने इस संकट के समय में सहयोग किया अरे तरपाले उड़ा दो खाट परी आँ असा उड़ा लो अब पकाड़ दो चले जाओ ओए जगदी पर अंता पकाड़ी जो हमाए आराम आराम जे कम जयना जाओ पर उचा के पाइब नब जया अब भोल गाओ अब मरी चुको अब अचृपलिग रेज के लिचा हैं बठाया कि इटाम रोगों एल गाओ ओडूट काताओ लगार इखनाक सदेफिशक पर रूचल